Dosto aajke video me hum aapko batane wale hain कि किस प्रकार से जो digital earth tester होता है उसकी सहायता से जो earthing होती है, जो earth-pit होते हैं, उसको कैसे मेजर किया जाता है, उसकी earthing रेजिस्टेंस वैल्यू कैसे ली जाती है। जो हमारी earthing है वो सब स्टेशन में यूज़ होती है या जो बड़े-बड़े प्लांट होते हैं वहाँ पर यूज़ होती है, या जहाँ पर हम ट्रांसफार्मर लगे होते हैं, जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर होते हैं वहाँ पर भी earthing की जाती है। तो उसकी वैल्यू को, जो रेजिस्टेंस वैल्यू है वो कैसे ली जाती है, वो हम आपको प्रैक्टिकली करके बताने वाले हैं। इससे पहले जो वीडियो लेके आए थे उसमें हमने नॉर्मली जो अर्थ रजिस्टर है उसको दिखा के बताया था, लेकिन प्रैक्टिकली नहीं बताया था। आज हम आपको प्रैक्टिकली बताने वाले हैं। तो सब कुछ details me janne ke liye video को अंत तक ज़रूर देखें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो अपने चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये है वह earth-pit जो कि एक पाइप earthing है जो हमारे सोलर प्लांट में लगी हुई है। तो आज हमें इसकी वैल्यू को टेस्ट करना है कि ये सही से वर्क कर रही है या नहीं। तो ये एक digital earth resistance tester है, इसकी सहायता से हमें इसको चेक करना होगा। तो देखिए जो अर्थ टेस्टर होता है उसमें चार पॉइंट होते हैं कनेक्शन के लिए। तो सबसे पहले जो ई वन और पी वन है, ये दोनों पॉइंट को हमें आप उसमें शॉर्ट करना होता है। किसी भी वायर को लेंगे और उसकी सहायता से हम इसको शॉर्ट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर ये जो होल होते हैं इसके अंदर, तो हमें वायर है उसके अंदर डालना होता है होल के अंदर, और उसके बाद जो स्क्रू टाइप है इसको हमें कस देना होता है, जिससे जो वायर है वो अच्छे से कस जाता है, अच्छे से टाइट हो जाता है। तो देखिए इस प्रकार से इसको कस देंगे। तो ये हमारा एक वायर का टुकड़ा लिया है जिससे हम ई वन और पी वन को शॉर्ट कर रहे हैं, और इसी वायर को अब हमें शॉर्ट करना होगा पी वन से। लेकिन हमें जो earth-pit है, जिस earth-pit का हम रेजिस्टेंस चेक करने वाले हैं, तो उसका जो वायर आ रहा है, देखिए यहाँ पर एक वायर आ रहा है जिसको हमने earth-pit से कनेक्ट कर रखा है, तो इस वायर को भी हमें इसके साथ कनेक्ट कर देना होगा। तो जो ई वन और ई पी वन है, इसको शॉर्ट करने के बाद हमारा ये जो एक पॉइंट बन जाता है, ई वन और पी वन एक पॉइंट बन जाता है। तो ई वन से या पी वन किसी से भी जो earthing earth-pit है उसका रेजिस्टेंस चेक करना है, उस पर किसी से भी हम वायर को लेंगे कनेक्ट कर देंगे इस earth-pit से। तो देखिए हमने earth-pit से वायर को कनेक्ट कर दिया है। कोई सा भी ले सकते हैं, ई वन से भी ले सकते हैं, पी वन से भी ले सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसके बाद बचा है हमारा पी टू। तो पी टू में हम एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इस वायर की लेंथ होगी दस मीटर, और दस मीटर की लेंथ का वायर को लेंगे और हम जो earth-pit है उससे दस मीटर दूर जाके एक जो earthing रॉड होती है जिससे हम earthing को टेस्ट करते हैं, तो उस रॉड को, ये हमारे पास कॉपर की रॉड है, तो उसको हम जो earth-pit है उससे दस मीटर की दूरी पर वहाँ पर गड़ा देंगे, ज़मीन के अंदर गड़ा देंगे और उसमें हम वायर को कनेक्ट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर ये हमारी एक कॉपर की earth-pit है और इसको हमें यहाँ पर जो ज़मीन के अंदर है वो जो हमारी अर्थिंग रॉड है उसको कम से कम आधा हिस्सा है वो हमारा ज़मीन के अंदर जा चला जाना चाहिए। तो इसलिए हम इसको हैमर से ठोक देंगे तो ये जो earth-pit है वो ज़मीन के अंदर फिक्स हो जाएगी। तो इतना हमें इसको कर लेना होगा। तो देखिए हमने जो earth-pit है और जो अर्थिंग रॉड है उसको इतना ग्रिप कर दिया है ज़मीन के अंदर। तो इसके बाद जो हमारा अब ई टू पॉइंट बचेगा, तो ई टू पॉइंट में भी हम एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इस वायर की जो लेंथ है वो होगी हमारी 20 मीटर, जो कि हमारी जो पहली रॉड लगाई है उसके अपोजिट डायरेक्शन में होगी। तो वो हमने लेफ़्ट साइड में लगाई थी और ये वाली जो अर्थिंग रॉड है वो हमने राइट साइड में लगाना है। तो देखिए ये हमारी ये भी कॉपर की रॉड है और इसको भी हमें सेम जो इस प्रकार से हमने पहली वाली रॉड को ज़मीन के अंदर लगाया है तो उसी प्रकार से इस वाली अर्थिंग रॉड को भी हमें ज़मीन के अंदर फिक्स कर देना चाहिए। कम से कम आधा हिस्सा है वो ज़मीन के अंदर हो जाना चाहिए। और जो वायर है इसमें कनेक्ट कर रहे हैं उसको अच्छे से टाइट कर देना चाहिए, जिससे जो हमारी अर्थिंग वैल्यू है वो सही आए। क्योंकि अगर हम टाइट नहीं करेंगे, लूज़ रहेगा, तो हमारी जो अर्थिंग वैल्यू है वो प्रॉपर नहीं आएगी। तो इस प्रकार से देखिए हमने कनेक्शन को कर लिया है और जो ई वन और पी वन है उसको हमने एक वायर की सहायता से शॉर्ट किया है और फिर उसी पॉइंट से हमने ई वन या पी वन से किसी भी पॉइंट से हम जो एक वायर को कनेक्ट करेंगे, जिसको कनेक्ट कर देंगे हम जिस earth-pit का हम रेजिस्टेंस चेक करने वाले हैं उस earth-pit से। हम ई वन से भी कर सकते हैं, पी वन से भी कर सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसके बाद पी टू पॉइंट पर हमने 10 मीटर वाला वायर लिया है और उसको हमने कनेक्ट कर दिया है एक अर्थिंग रॉड से। और उसी प्रकार से जो ई टू पॉइंट है उस पर भी हमने एक अर्थिंग रॉड को कनेक्ट किया है, जिसमें हमने 20 मीटर का वायर यूज़ किया है उसके अपोजिट डायरेक्शन में। तो देखिए इस प्रकार से इसके कनेक्शन हो गए। और इसके बाद हमें क्या करना होगा टेस्ट करने के लिए, जो हमारा digital earth tester है उसका जो ये स्विच है उसको हमें 10 ओम है उस पर सेलेक्ट करना होगा। तो देखिए हमने 10 ओम पर सेलेक्ट कर दिया है। और इसके बाद जो हमारा रेड पुश बटन है, जो टेस्ट पुश बटन दिखाई दे रहा है, इस पुश बटन को हमें प्रेस करके रखना होगा। तो देखिए जिस प्रकार से हम इसको प्रेस करेंगे तो इसकी जो वैल्यू है वो आ जाएगी। तो जो हमारी अर्थिंग की वैल्यू आ रही है वो 1 ओम आ रही है। इसका मतलब है जो हमारी अर्थिंग है वो बिल्कुल सही है। जो हमारा अर्थिंग की वैल्यू होती है वो एक ओम से कम होनी चाहिए या एक ओम होनी चाहिए, जिससे ये अच्छी अर्थिंग मानी जाती है। तो ये अर्थिंग हमारी अच्छी है, इसकी वैल्यू बहुत अच्छी आ रही है।